हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी फ्रेंड्स आज में इस वीडियो आपको बताने वाला हूँ कि आर आर भी यानि कि रेल्वे रिक्वार्मेंट बोर्ड में जो गुरूप डी के वेकिंसी आई हुए उसका आप online phone किस परकार से फिल कर सकते हैं step by step आपको मैं सभी जानकारिया देने वाला हूँ ठीक है फ्रेंड्स तो please friend वीडियो लाश तक देखते रहे हैं फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक request है अगर वीडियो में आपको कुछ भी अच्छा लगता है तो please like कर दीजे अगर आपका dislike करने का मने वह भी आप कर सकते हैं अगर फ्रेंड्स आप डिसलाइक करते हैं तो please regional बता कर जाना ठीक है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स एपलाई करने के लिए आपको सबसे पहले कोई browser ले लेना है उसमें Google open कर लेना है ठीक है फ्रेंड्स Google open करने के बाद आपको यहां पर टाइप करना है और एndra कर देना है θα ब्रेंड्स अब ग्रेंड्स आपके समझे पहली वेबसाइट है यहां कि ईसव कुस्पर क्लिक कर देना है जैसे आप यहां पर ख्लिक करेंगे तो आपध रिखुरार्मेंट की वेबसाइट पर आ जाएंगे फ्रेंड्स तो आपको यहां पर इसमें लेवसेट ऐपन हो चुके उसी परकार से आप अधर की भी ऐपन कर सकते हैं, करने के बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है, आवेदन के लिए यहाँ किलिक करें, और आपको समय सभी जान करनें, यहाँ दियरेगे एमेल आईड पर, ठीक और यहाँ पर candidate login print application और application modification ठीक आपको friends अगर आपको इसको निद्देश पड़ने हैं किस परकार से आपको अपको क्लिक करना है आपको सभी detail wise जाण करी दी गई है तो फिर से आपको home पर आना है अपना है अपना नियूप रिश्टियोशन पर क्लिक कर देना है जैसे चेक कर सकते हैं और फ्रेंट्स एक बात हो रहे हैं अगर आप एमदाबाद में सेलेक्ट कर रहे हैं तो एक ही जोन में अपलाई कर सकते हैं या अगर आपने एक जोन सेलेक्ट कर लिया है और बाकिया आपने तीन में और सेलेक्ट कर लिया है ठीक है फ्रेंट्स तो आपके चा क्वार्मेंट की वेबसाइट पर आ जाएंगे आने के बाद फ्रेंड्स आपको इसमें नीच डाउन आना है और उसमें आपको यह सभी जानकरी जो निर्देश दिये गए वह आपको रिड कर लेना है इसमें आपको सभी जानकरी यह मिल जाएगी टोटल सब्सें छेंश अब देखें फ्रेंड्स आपको यहां पर सबसे पहले अपना नाम फिल कर लेना है फिर आपको रियेंटर करना है यानिकि जो आपने पहले ओपर लिखा गाया है वही सेम लिखना है फिर आपको यहां पर अपने डेट ओबर सेलेक्ट करनी है फिर आपको यहां पर आदार कार्ड के बारे में बताना है कि अगर आपके पर आदार कार्ड है तो यहां पर आपको उसका नंबर देना होगा अगर आप नहीं सेलेक्ट करना चाहते वह भी आपको यहां पर और आप सब्सक्राइब करने आए उसके बाद आपको अंपना फादर नेम देना है फिर आपको अपनी मदर नेम देना फिर आपको यहां पर टैंथ का आपको क्लिक कर देना है जो आप यह मोबाइल नंबर और इमेल आईडी दे रहे हैं या एक्टिव होनी चाहिए नहीं कि चालू होनी चाहिए चुक्कि इनके दोनों पर एक ओटी बेजाएगा वह आपको यहां पर फिल करना होगा ठीक फ्रेंट आया आपको डिकलेशन पर क् क्लिक कर देना है अगर आपको लग रहा है बिल्कुर सही है तो यहां पर ग्रीन वाल लाइन पर आपको क्लिक कर देना है यहां पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इस सम्मिट को अप्शन आपके सामने आ जाएगा आपको सम्मिट पर क्लिक कर देना है ठीक फ्रेंट्स तो आ मеся sanat और यहां पर आपनी इमेल whispering और अपनी आईडी और पर ऊफ्ल करना फिर आपको कैप्छर कोड करना है उसके बाद को समिट पर किलिक करना है तो मैं यहां पर आलगाला आएगा तो तो यहां पर पहले आपको अपनी email ID फिल करनी है, तो मैं फिल करता हूँ, अब देखे फ्रेंड्स, मैंने यहां पर यह जो OTP आ था, mail पर वो लिख दिया है, फिर आपको यहां पर जो mobile पर आया, वो फिल करना है, और यहां पर अपनी email ID फिल कर देनी है, ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको यह capture code यहां पर फिल करना है, यहां से उठाना है, और यहां प आपको submit पर click करना है, ठीक है फ्रेंड्स, अब जैसे submit पर click करेंगे, तो आपके सामने आपका registration number आ जाएगा, और आपके mobile पर भी एक SMS आ चुका है, मेरे पास भी आ चुका है, अब आपको यह note कर लेना है, यह आपको इसका print निकाल लेना है, ठीक है फ्रेंड्स, अब आप आपको यहाँ पर login पर click करना है, मैं तो यहाँ पर मेरे phone पर आ चुका है, तो मैंने यहाँ पर यहाँ से मैं ले लूँगा, अब आपको यह note कर लेना है, ठीक है और login पर आपको click करना है, जैसे फ्रेंड्स आप login पर click करेंगे, तो आपके सामने जो आपने registration number नोट किया पर आपको यहाँ पर date of birth फिल करना है, और आपको यह capture code फिल करना है, और यहाँ पर फिल करने के बाद आपको login पर click कर देना है, तो मैं यह करता हूँ, तो मैंने फ्रेंड्स फिल कर दी, अब आपको login पर click करना है, जैसे आप click करेंगे, तो फिल से आपके पास यहाँ पर second जो फर्स्ट पार्ट है इसका यहाँ पर आप चेक देख सकते हैं और फर्स्ट एप्लिकेशन ठीक है अब आपको यह फिल करनी है तो मैं फिल करता हूँ उसके बाद आपको सभी जाने का दिया फिर से बताऊंगा अब देखें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबसे पहले अपनी क्वालिफिकेशन फिल करनी है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं इसमें आपको अधर भी दी गई है कि जैसे कि आप 10th न is see जो भी आपके पास हो तो मैं आपको और अपनी कास्ट करनी है जो आपकी deci जिससे आप भीजाश्ट करक्ते हैं जो कर देनी या जो आपकी कास्ट है आपकी जाती में मिल जाएगी फिर आपको आप सकते हैं जो आपकी नेशनल्टी है वह आपको सेलेक्ट कर नीजिए आप अगर इंडियन से भी लोक करते तो मेनने नोग कर द्यायायाई फिर आपको सभी यह कंड नो कर देना और आपको une works ब्रेकर कर सकते है यहां पर देख सकते आपका registration number आ चुका है और आपका नाम यहां पर आ जाएगा और registration number भी आ जाएगा ठीक है फ्रेंट्स अब आपको यह कह रहा है कि आप इसकी fees जम्र कीजिए ठीक है फ्रेंट्स तो fees submit करने के लिए आपको यहां पर तो दूछ मोड दिये गई है यहां पर देख सकत है पे मिट मॉड पर यहीं जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहां वंपेas सब्सक्राइव ותव檬 लेएंगे तो आपको जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो SBI की ओफिसल वेबसेट है वो आपके सामने आ जाएगी ठीक है अगर फ्रेंड्स आप SBI की यूज करते तो आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा यहां पर आप देख सकते हैं कोई चार्ज नहीं लिगा अग देट कर रहे हैं तो आपको 12.98 पैसे इसमें आपको चार्ज लगेगा ठीक है इसी परकार से आप यहां पर चेक कर सकते हैं इसी परकार से कुछ और भी दी घए तो मैं Net Banking यूज़ करते हूं तो आपको net banking पर use select कर लेना है तो यहाँ पर click कर देना है net banking के लिए अब जैसे इक क्लिक करेंगे तो friends आप इनकी एक नई SBI के जो website है उसपर आजाएंगे जैसे आप click करेंगे तो friends आप SBI के एक नई website फिर से आपके समने आपने उपने हो जाएगी और फ्रेंडस जैसी क्या फिर समय कर देंगे तो जो इनका next प्रोजर होगा वो 28 गंटे के बाद क्यूग यह फीस अपडेट होगी उसके बाद ही आप नेक्स्ट जो इसका वो कर रहेंगे तो उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊँगा यह कि दो दिन बाद जैसे कुछ होगा आप फ्रेंड नोटिफिकेशन में दे 24-48 गंटे में इसके फीस है वो हो जाएगी इसलिए फ्रेंड मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊँगा अगर फ्रेंड आपको कोश्चन है तो वीडियो कमेंड बॉक्स में आप पूछ सकते हैं और फ्रेंड प्लीज वीडियो को लाइक करके जाना अगर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पहले बार विजिट किया है तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर ले क्योंकि आपको यहाँ पर रोज पर डे दो वीडियो मिलती है जै इन मनिमातरम